Hello guys, welcome to Vidya Laxmi coaching. Guys, मैं आप लोगों के लिए आज class ten Civics जो फर्स्ट चैप्टर सत्ता की साझेदारी लेकर आए हैं। सत्ता की साझेदारी की चैप्टर का हम लोग एक्सप्लेन करेंगे, यानी जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन बताएंगे और नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को क्वेश्चन आंसर भी बताएंगे। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि श्रीलंका में आबादी का सबसे बड़ा हिस्सा किस प्रमुख सामाजिक समूह का है? तो सिंहली समूह का है। फिर टू नंबर क्वेश्चन है कि 1970 से उन्नीस सौ तिरानबे के बीच बेल्जियम के संविधान में कितनी बार संशोधन किए गए? तो चार बार संशोधन किए गए। नेक्स्ट थ्री नंबर है कि बेल्जियम की जनसंख्या कितनी है? तो बेल्जियम की जनसंख्या लगभग एक करोड़ है। नेक्स्ट फोर नंबर में है बेल्जियम में किस जातीय समूह की सबसे अधिक आबादी है? तो फ्लेमिश की है। ओके, नेक्स्ट फाइव नंबर है बहुसंख्यक सिद्धांत के कारण किस देश में गृह युद्ध हुआ? तो श्रीलंका के कारण हुआ। नेक्स्ट है कि सत्ता के क्षैतिज वितरण से क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर होंगे कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका में सत्ता का वितरण। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन नंबर कि बेल्जियम में जर्मनी भाषी कितनी प्रतिशत बोलते हैं? तो बेल्जियम में जर्मनी भाषी वन प्रतिशत बोलते हैं। नेक्स्ट एट नंबर है कि बेल्जियम में फ्रांसीसी भाषा बोलने वाले लोगों की प्रतिशत कितनी है? तो चालीस प्रतिशत है। नेक्स्ट है नाइन नंबर क्वेश्चन, बेल्जियम में युद्ध, बेल्जियम में मुख्य रूप से कौन सी दो भाषाएं बोली जाती है? तो डच और फ्रेंच भाषा बोली जाती है। नेक्स्ट टेन नंबर क्वेश्चन है यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूरियो यूरोपीय संघ का मुख्यालय ब्रुसेल्स में स्थित है। नेक्स्ट इलेवन नंबर क्वेश्चन है सत्ता की साझेदारी किस चीज़ में सर्वाधिक सहायक है? तो संघर्ष को रोकने के लिए। नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर है कि श्रीलंका में सिंहली भाषी लोगों का संबंध किस धर्म से है? तो श्रीलंका में सिंहली भाषी लोगों का संबंध वो क्षत्र धर्म से है। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर क्वेश्चन, सत्ता की साझेदारी से आपका क्या तात्पर्य है, ये आप क्या समझते हैं? तो इसका उत्तर होंगे जब देश की सत्ता में देश के अंदर रहने वाले सभी वर्गों को हिस्सेदार बनाया जाता है तो इस व्यवस्था को सत्ता की साझेदारी कहा जाता है। अब नेक्स्ट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कि सत्ता की साझेदारी से क्या लाभ है? इसका उत्तर होंगे सत्ता की साझेदारी से देश में रहने वाले किसी भी व्यक्ति को बेगानेपन का एहसास नहीं होता है और सभी मिलजुल कर रह सकते हैं। नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है कि बेल्जियम को स्वतंत्रता कब प्राप्त हुई? तो बेल्जियम को स्वतंत्रता 4 अक्टूबर 1830 को प्राप्त हुई, परंतु उसे मान्यता 19 अप्रैल अठारह सौ उनचालीस ईस्वी को दी गई।
नेक्स्ट सोलह नंबर क्वेश्चन, श्रीलंका की कुल आबादी में सिंहलियों और तमिलों की आबादी का क्या अनुपात है? तो सिंहलियों का 74 प्रतिशत है और तमिलों का 18 प्रतिशत है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, गृह युद्ध किसे कहते हैं? इसका उत्तर होंगे, जब एक ही देश में रहने वाले विभिन्न गुटों में आपसी संघर्ष और मारकाट शुरू हो जाती है तो ऐसी खानाजंगी को गृह युद्ध कहा जाता है। नेक्स्ट एटीन नंबर क्वेश्चन है कि सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? इसका उत्तर, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच टकराव को कम करना, यह लोकतांत्रिक मूल्यों का अनुकूल है, यह राजनीतिक अस्थिरता को कम करता है। नेक्स्ट, सत्ता में अधिक से अधिक लोगों को भागीदारी बनाता है। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद तथा इसके प्रभावों का वर्णन करें। तो फर्स्ट, सिंगली को एकमात्र राजभाषा घोषित करना। सेकेंड, विश्वविद्यालय और सरकारी नौकरियों में सिंगलियों को प्राथमिकता। थर्ड, सरकार द्वारा बौद्ध मत को संरक्षण और बढ़ावा देना। नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन कि बेल्जियम में सामाजिक विविधताओं से उत्पन्न समस्याओं का समाधान कैसे किया गया? इसका उत्तर होंगे, सरकार ने ब्याज विविधताओं को स्वीकार किया और संविधान में चार संशोधन किए। नेक्स्ट, केंद्र सरकार में डच और फ्रेंच भाषी मंत्रियों की संख्या ज़्यादा समान होगी। नेक्स्ट थर्ड नंबर, राज्य सरकारें केंद्रीय सरकारों के अधीन नहीं रहेगी। फोर नंबर, सामुदायिक सरकार का निर्माण एक ही भाषा बोलने वाले लोग रहेंगे या करेंगे, इससे सभी के बीच संतुलन स्थापित हो गया। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन नंबर, सामुदायिक सरकार से आपका क्या आशय है? इसका उत्तर होंगे, सामुदायिक सरकार ऐसी सरकार को कहते हैं जिसका चुनाव एक ही भाषा बोलने वाले लोग करते हैं, जैसे बेल्जियम में रहने वाले डच, फ्रेंच और जर्मनी बोलने वाले समुदाय। एक लाइन छोड़ के लिखना है, ऐसी सरकार के संस्कृति, शिक्षा और भाषा जैसे मसले पर फैसले लेने का अधिकार होता है। Next twenty two number question, Belgium के समाज में विभिन्न भाषाई लोगों के बीच तनाव के क्या कारण थे? तो इसका फर्स्ट, बहुसंख्यक डच की अवहेलना। सेकेंड, अल्पसंख्यक फ्रेंच का अधिक ताकतवर और समृद्ध होना। थर्ड, आर्थिक विकास और शिक्षा का लागू एक खास समुदाय तक सीमित रहना। नेक्स्ट फोर, सामाजिक सत्ता एक समुदाय विशेष में केंद्रित है। तो यहीं पर आपका बेसिक समाप्त होते हैं। आई होप आपको अच्छे लगे होंगे। फिर अब नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को सत्ता के साझेदारी से जितना क्वेश्चन दिया हुआ है उसका उत्तर बताएंगे, तो मेरे साथ बने रहिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।